नमस्का गमासान.com में आपका स्वागति आज हम बात करेंगे देश की सबसे ज़्यादा चर्चित हाई प्रोफाइल दिल्ली रोहित तिवारी मडर केस की दिल्ली का जो रोहित तिवारी मडर केस हुआ है उसके कई चोकाने वले तत्थ सामने आये हैं और यह मडर यह सोचने के लिए बात करता है कि देश में किस तरह से हाई प्रोफाइल मडर हो रहे हैं और पड़े रिखी महिलाएं जैसे की अपूर्वा शुकला जो की बाद में अपूर्वा तिवारी बन गई जी वो एक अभिभाशक थी हाई कोर्ट में प्रेक्टिस करती थी सुप्रेम कोर्ट को प्रेक्टिस करती थी और उन्होंने अपने पती रोहित दिवारी की हत्या कर देए कि हत्या की घटना किस तरह से हुई बेखों से छंड थे जब अपूर्वा ने रोहित दिवारी को गला दबाया और रोहित दिवारी ने अपनी जлаг गवाधक इए कि क्या ये हध्याखान जरूरी था क्या ये जरूरी था कि अपुर्वा अपने पती की हध्या ही करती क्योंकि कुछ समय पहले अपुर्वा ने अपने पती रोहित दिवारी को एक तलाखा नोटिस भी वेजा था उस नोटिस में उसने ये कहा था कि वह अपने पती से तलाख लेना चाहती है और इसके बाद दोनों पक्छों की तरफ से फिर से बात हुई मान मनोबल हुई और अपुर्वा दिल्ली चली की दिल्ली में कुल मिलाकर जो हालात उस दिन बने उसके अनुसा यह बताया जाता है कि अपुर्वा ने यह देखा कि रोहित दिवारी किस तरह से अपनी भावी कुमकुम के साथ शराप पी रहे थे कार में और वह वीडियो वाइरल हुआ वह वीडियो उन्होंने वीडियो काल था जब उसने यह देखा तो उसके बाद वह भड़ा गई और उसी मुद्दे को लेकर रोहित दिवारी और अपुर्वा के बीच बाहस हुई बाहस के बाद कुल बलाकर मामला यहां तक पहुँचा कि रोहित दिवारी जो की बहुत अधिक शराप पिये हुए था अपना बजाव नहीं कर पाया और उत्तेजना वश या जो भी स्तियु समय बनी हो अपुर्वा के सामने अपुर्वा ने रोहित दिवारी की जान ले दे बाद में उसने साप्च को मिटानी कोशिश भी की और यहां बताया कि रोहित दिवारी की जो मूद है वो साभाईक मूद है और उसे हाट की समस्या थी उसका आप्रिशन भी हुआ था सवाल इस बाद का है कि इस हाई प्रोफाल मडर केस जिसके गितार इंदोर से भी जुड़े हुए है उसकी सबसे बड़े बज़ाये है कि अपुर्वा इंदोर की बैटी थी वेंदोर के हाई कोट के बार असुस्याशन की पूरा त्यक्ष पीके शुकला की बैटी थी ओन हार थी और बहत खुबसुरत भी थी अब सवाल इस बाद का है कि उन्होंने रोहित दिवारी की हत्या क्यों की और क्या वज़र है कि उनको अपने हाथ रोहित के खून से रंगना पड़े जबकि वह चाहती तो रोहित से नहीं पटने के कारण या रोहित से समझोता नहीं होने के कारण या रोहित से नहीं निवने के कारण वह चाहती तो तलाप पी ले सकती थी और जिसके लिए उसकी पहल भी की गई थी लेकिन खुल मिलाकर इस पुरे मडर ने सभी को चोका कर रख दिया है हाई प्रोफालिस मडर की चर्चा इस समय पुरे देश में हो रही है डीवी चेनलों पर हो रही है और सभी दुरिया कहा जा रहा है कि क्या पती बतनी का तनाव इस इस तथी ते पहुंच सकता है कि उसे अपने पती का गलाही दबाना पड़े और खासका रेसे स्थी में जब की वह हाई कोर्डर सुप्रिम पोर्ट की जानिमानी एडवोकेट है इस तरह की खबरों के लिए देखते रहिए